टिकट से वंचित कांग्रेस नेताओं के दिलों का गुबार इस समय सातवें आसमान पर है। कई हफ्ते नई दिल्ली में दर दर भटकने के बाद भी हाईकमान से निराश कतिपय बड़े नेता अब खुद को दरकिनार करने के पीछे प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ripunbora पर सारा ठिकरा फोड़ने और उन्हें तत्काल हटाने की मांग पर अड़ गए हैं। प्रदेश नेतृत्व से नाराज वरिष्ठ कांग्रेसियों में पूर्व मंत्री wajedalichaudhary, पूर्व सांसद dwijen sharma, पूर्व प्रदेश महिला कांग्रेस अध्यक्ष shehnazyasminhauq और लोकप्रिय गोपीनाथ बरदलै के पुत्र boleen bardalay भी शामिल हैं। wajedalichaudhary के मुताबिक वो 21 दिन तक देश की राजधानी में टिकट के लिए इस नेता से उस नेता के दर तक दौड़ लगाते रहे। उन्हें भरोसा भी दिया गया। धुबड़ी के लिए उनका दावा भी बनता था, क्योंकि उन्होंने वहां से विधानसभा चुनाव में बदरुद्दीन अजमल को हराया था। पूर्व मंत्री ने खुद को टिकट नहीं दिए जाने के लिए प्रदेश अध्यक्ष बोरा को जवाबदेह बताया। मंगलदै से टिकट के लिए प्रयासरत रहे पूर्व सांसद dwijen sharma भी खासे नाराज हैं। उनके मुताबिक खुद को टिकट नहीं देने के पार्टी नेतृत्व के फैसले से वे काफी मर्माहत हैं। नेतृत्व ने उन्हें मंगलदै से टिकट देने का भरोसा दिया था। पिछले 3 साल से वो क्षेत्र में काफी काम भी कर रहे थे, लेकिन आखिरकार भुवनेश्वर कलिता को टिकट दे दिया गया। शर्मा ने पार्टी नेतृत्व के फैसले को पूरी तरह गलत बताते हुए वरिष्ठता और अनुभव की अनदेखी का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि वो हमेशा संगठन के प्रति समर्पित रहे हैं, उसका ऐसा नतीजा पार्टी ने दिया। Assam महिला कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष शहनाज भी खासी खफा हैं। उन्हें बरपेटा से टिकट पाने का पूरा भरोसा था। उनके मुताबिक प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष बोरा लगातार उन्हें भरोसा देते रहे हैं कि उन्हीं को टिकट मिलेगा। यास्मीन ने कहा कि rahulgandhi ने साफ कहा था कि Assam के किसी मौजूदा विधायक को लोकसभा में टिकट नहीं दिया जाएगा, फिर भी अब्दुल खालेक को टिकट दे दिया गया। यास्मीन इतनी गुस्सा हैं कि उन्होंने कहा कि अगर संगठन में महिलाओं की ऐसी अनदेखी की जानी है तो बेहतर होगा कि राज्य की महिला इकाई को ही खत्म कर दिया जाए। Guwahati से टिकट वंचित boleen bardalay इसे अपने खिलाफ साजिश मानते हैं। उनके मुताबिक मनमोहन सिंह, सोनिया गांधी और हरीश रावत ने उनका टिकट फाइनल बताया था, उसके बाद भी उन्हें टिकट नहीं दिया गया। ये राज्य नेतृत्व की साजिश है।